क्या से हैं दिस इस आयुस्टार्ट एंड एंड एक्साइब में इस एक्साइज आप्टर डिटर्मनेंट क्लियर नौ कोशिन फॉर्टीन तक लास्ट विडियों सबने अपने कंसेप्ट या कोशिन क्लियर कर लिए होंगे आप लोगोंने नौ अब लोग इस कोशन पर आते है विटाव वेस्ट इन टाइम नौ देखो लाना क्या है मुझे फॉर्ट यह रहा जीब साज गोब है से जरो नौ आपको आप सबको पता है दो प्रॉपर्टी पता है जिरो कैसे आता है जब कोई भी दो रो या दो कॉल्ब क्या हो जाए एक्वल हो जाए तो मुझे क्या मिल जहां पर cause a plus b का formula खूल रहा है, so you all know the formula, cause a plus b का, cause a cause b minus sine a sine b, चलो, formula खोलते हैं हम लोग it's cup, sine alpha, sine beta, sine gamma, about that, cause alpha, cause, यह सिंग्मा है कॉज साइन अल्फा साइन डेल्ट क्या बोले हैं डेल्टा बीटा है गामा है इसको बोलते हैं डेल्टा ठीक है कॉज बीटा कॉज डेल्टा साइन बीटा साइन डेल्टा कॉज अल्फा नहीं गामा सबको वाधी प्रॉपर्टी याद आ रही है देखो बीच में ने ये दो अलग अलग कर सकते हैं अभी हम लोगों ने किया था हम लोगों ने क्या दोनों को मैं अलग कर सकता हूं अच्छो तो देखो साइन अलफा, साइन बीटा, साइन गामा, कॉस अलफा, इसको देखो ये एक अलग जगय है और ये अलग प्लेफ फिर बच्छो प्लस ये अलग जगय है और ये अलग प्लेट ए यह आदेना प्रोपर्टी वह A1 प्लस अलफा, A2 प्लस बीटा, A3 प्लस गामा, अपने अलग क्याता है लास्ट वीडियो में, इदर आपका सेम एज़ीटिस है, साइन अलफा, साइन बीटा, साइन गामा, देन, कॉस अलफा, लिखना बहुत पढ़ रहा है इसका देपस, माइनस का साइन अलफा, साइन डेल्टा, माइनस का साइन बीटा, साइन डेल्टा, माइनस का साइन अलफा, साइन डेल्टा, क्लियर, डन, ना दो को बच्चो, यहां से कॉमन आ रहा है, कुछ, सीथी से कॉमन आ रहा है, क्या कॉमन आ रहा है, कॉस डेल्टा, टेकिंग कॉमन क्या लिखा है, कॉमन लिखा है, सी ओ, डबल अ, ठीक है, इना लिखो, कॉस, डेल्टा, क्या बचा, साइन, अल्फा, साइन, लिखना बहुत जादा पड़ रहा हुँ थे, कोई ना, पर देखो, कोशन बहुत इजी है, मुश्किल होते हैं, ऐसे कुछ ना ना, बूड में, कि बहुत साइच चीज़े हैं, देल्टा, प्लस, क्या कॉमन आ रहा है, बच्चों, आज देखो, साइन, डेल्टा, भी तो साइन, नेगेटिव, टेकिंग कॉमन, सेम कंसेप्ट, माइनस का साइन, डेल्टा, तो साइन, अल्फा, साइन, बیटा, साइन, कॉस अल्फा, कॉस, बीटा, कॉस, अल्फा, साइन, अल्फा, साइन, बीटा, साइन, नौ सी, जीरो दाना है मुझे, दो रो एक जैसे आ रही है दो कॉलम दो एक जैसे दिख रहे हैं यहां पर सेम इधा देखो यह और यह C1 नहीं हाँ C1 और C3 से मिल रहे है यहाँ पर C2 और C3 से मिल रहे है तो when two rows और कॉलम आर सेम then determinant is 0 when two two row और column are same then determinant is 0 clear हो गया आपने आप तक कोई दिक्काद नहीं आप है now next चलते है move करते हैं हम लोग तो बस कुछ नहीं 0 0 cos delta into 0 minus 0 into minus का sin क्या है delta 0 plus 0 will give you 0 clear है nothing आपको symbol यह खोलना था अलग अलग करा सबको property पता है थोड़े पर ले अभी अपनों नहीं नहीं कोईशन में क्या प्लाए कि 1 plus P X Y Z में ठीक है अलग किया कॉमा निकाला दू रो या दू कॉलमों को same मिल गई और आपको अंसर में जीरो easy question है इतना important नहीं है इस question still कर ले ना जाए time गथता है ने इस question के अंदर चलो अकले question में चलते है अम लो ना बज़ो question में 16 ना इस question system of equations से related question है यह आई ठीक है ना थोड़ा सा question में हलका सा advanced version दे रखा है देखते हैं तो 2x प्लस 3y प्लस 3y प्लस 3y होता है आज असा नहीं है तो इसको मान लेता है letter 1 upon x को a मान लेता है 1 upon y को b मान लेता है 1 upon z को c मान लेता है तो यह हो जाएगा 2a प्लस 2 3 b प्लस 10 c इक्वलस to 4 अगली question आएगी 4a माइनस 6b प्लस 5 c इक्वलस to 1 6a प्लस 9b माइनस 20 c इक्वलस to 2 clear हो आप में यहाप है कोई दिक्कत नहीं यहाप है चलो now अच्छो देखो मेरा काम है मुझे a निकालना जो की है 2 3 and 10 4 माइनस 6 and 5 6 9 and माइनस का 20 लिया रहे आप है equals to equals to कुछ नहीं है a आगया b कितना रहा है बच्छो 4, 1 and 2 and x कितना है यहाप है बच्छो a, b and c और a है 1 upon x वो बाद में बाद करेंगे बड़ सबको यह चीज़े clear है यहाप है यहाँ तक कोशन को recheck पी करें board exam में इन पे हर exam में और यह value जो लिखी इसको दुबार रीचे कर रहा है तो बड़ स्टार्टिक में कर आपने value लिखने में कलती ही कर दिए तो पूरे के पर 10 या 15 में आपके चल जाएंगे और यह बहुत दिक्कत देता है नौ determine निकालने बच्छों हम लोग कितना आ रहा है आपे टू लिखा प्लस 120 माइनस का 45 clear माइनस 3 यह और यह गया तो माइनस का 80 माइनस 30 बच्छों प्लस 10 यह गया 9,4 जा 36 माइनस प्लस 36 को दिक्कत दिए लो 40 क्या तो 80 75 75 टू जा 150 बच्छा माइनस माइनस प्लस 80 बच्छी 110 माइनस माइनस प्लस 110 मिलाते है इसको केना वाला 330 36 प्लस 36 72 72 प्लस 720 तो कितना आ रहा है मैं पास यह आपे बच्छों यह आया 7,000 1050 1050 1100 1200 1200 1200 क्या आया बच्छों यहां पर determined आया which is not equal to 0 and property आपको remember यह याद है तो यह non-singular है so a inverse exist कर रहा है और प्लीज recall करना वापस मैं बोलता हूँ consistent or inconsistently property है because इस साल वो MCQs में आएगी आएगी तो प्लीज make sure exercise 4.6 हा तो 4.6 को अच्छेश देखें property starting का जो वीडियो है वो अच्छेश देखें जो properties तीन property बताई है adjoint of a into b और adjoint of a into b 0 होता है नहीं होता है इन सब के तीनों property MCQs में बहुत important रख दे बहुत major role play करती तो अगर वीडियो नहीं देखा है तो go to that video and please see the properties जो अच्छे दे समझा है मैंने property है नौ यह आ गया now मुझे क्या निकालना है बच्छो co factor निकालना है अब you know a inverse निकालना है तो 1 upon a adjoint of a clear now adjoint भी ले मुझे चाहिए co factors चाहिए co factors कैसे निकालेंगे c11 तरीका पता है c11 का यह और यह गया करा मैंने solve किया तो मुझे मिलेगा 75 मिलेगा c12 माइनस से ना जाएगा बच्छो 1 और 2 करो सवर कर तो मुझे मिलेगा माइनस का 110 तो करने में कितना मिलेगा 110 c13 13 तो मुझे मिलेगा 72 जो लोग पुराने starting से वीडियो देखते हैं पता है कि मैं c11 c12 c13 जहीं से उठा लेता हूँ जिसनों ने पुरा 416 देखा है मेरा टेक है c21 2 प्लस 1 3 एं 3 क्या हो गया माइनस definitely 2 1 तो अब ध्यांस देखें 2 और 1 हो के तो माइनस का 60 माइनस का 90 बच्छों तो माइनस का प्लस का 150 हो जाएगा यह c22 2 एं 2 तो माइनस 40 माइनस 60 तो यह हो गया बच्छों माइनस का 100 हो जाएगा कोई तक लिए नहीं आता and c23 again a negative sign will come 2 प्लस 3 और माइनस 2 एं 3 9 हो जाए 18 18 माइनस 18 और राम 0 आगया है तो चलो c31 3 प्लस 1 4 3 और 1 15 माइनस लाइनस 60 प्लस जाएगा प्लस 60 इस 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 बिकम 75 परफेट भाही इस अ मैटर ओफ कैल्कुलेशन बच्छों इस अ मैटर ओफ कैल्कुलेशन प्लीस टेक कैल्कुलेशन दिक्कत है रीचेक करें घर बे इतनी प्रेक्टिस करें कि बोर्ड में कभी श्कुलों के उख्याम में बोर्ड उख्याम में कभी दिक्कत ना है c32 a negative sign of will come presence of mind बहुत जरूरी कब positive हो रहा है कब negative हो रहा है ठीक है 3 and 2 10 minus का 40 these will become minus 30 and these will become plus 30 C33 3 3 minus का 12 minus 12 कितना है minus का 24 minus का 12 minus का 12 minus 24 perfect तो मैं पस क्या आया है 4 factors इसका transpose कर दो तो मुझे क्या मिलेगा adjoint of A transpose कर दे 75 0 72 150 minus 100 0 75 30 and minus का 24 clear यहां तक यहां तक यहां तक पुरा clear है यहां तक done अब हमनों आगे चलते हैं जो के मेरा formula था A inverse equals to 1 upon determinant of N adjoint of A ना विच्चो A inverse बोले तो 1 upon A कितना है determinant कितना है रहां रहां बस 1200 और साथ में 75 150 75 110 minus 110 30 72 0 minus का 24 यहां तक clear आगे चलते हैं यह मैं हटा रहा हूँ है आप पुरा ठीक है यह ध्यान रखना यह पुराना ही copy इसको नहीं हटा रहा हूँ है सो देखो बच्चो नो यूनो दा फॉर्मुला X equals to A inverse B ठीक है आप है X equals to A inverse B का फंदा क्लियर है A inverse आ रहा है 1 upon 1200 75 150 75 110 minus 110 110 110 नहीं 100 है यह ठीक है चलो perfect 30 72 0 minus का 24 B कितना है B अमर पास था यही से देख लेते हैं 4 1 and 2 गाईस कोई ऐसा थो नहीं जो मिसलिनिस में डायेकले जम करा है बिना पुराने concept क्लियर करें बिना यह ऐसा है तो बैटर की पहले पुराने एक से इस क्लियर करें concept वहां से बिल्ड करें speed और accuracy वहां से create करें then मिसलिनिस करें ठीक है ना directly चाम मत करना ना बहुत कम सुन में आएगा ठीक है नो देखो 1200 कितना हो यह हो जाएगा 300 यह हो जाएगा 150 यह भी 150 यह हो जाएगा 440 माइनस का 100 माइनस का कितना हो जाएगा बच्चो यह कितना हो जाएगा 8 28 0 माइनस का माइनस का 48 clear done अब देखो कितना आ रहा है मैं यहाँ पर अब मैं आखो X कितना था बच्चो मेरा A, B, C Can I write 1 upon X 1 upon Y 1 upon Z यह भी है समच्चो यहाँ देखो calculation करते हैं हम लोग मैं पाई space तो है चलो ठीक है 1200 जहाँ कितना है 600 जहाँ करो मैंनस कितना आ रहा है पस यह गया तो मैं पास बच्च रहा है 400 ठीक है 340 पाई 60 400 यहाँ मुझे मिला 240 clear यहाँ मुझे मिला 240 done और इदर जो है 1 upon X 1 upon Y and 1 upon Z clear now इसको अंदर मैंट ब्लाइ करते तीनों से तो यह 0 हाँ बचा 1 by 3 बचेगा इसको देखो कितना रहा है 240 upon 12 00 यह हो यह बहा तो कितना है 12 24 यह और यह 1 upon 5 तो मुझे कितना आया 1 upon 5 so 1 upon X इसको अगर half है तो बच्चो मुझे X कितना मिलेगा 2 1 upon Y अगर 1 by 3 है तो Y कितना आयगा 3 and 1 upon Z equals to 1 upon 5 है तो Z मुझे कितना मिलेगा 5 clear है यहाँ पर तो question यहाँ पर जाके खतम होता है you can verify your answer 2 रखो 2 upon 2 1 3 रखो 3 upon 3 1 5 रखो कटा 2 2 plus 1 plus 1 कितना है 4 तो आपका answer verify हो गया तो इस question में कुछ भी नया नहीं बस नया जो था 1 upon X मानने वाला part का बागी question as it is 4.6 देसा question है clear important question है board के लिए बहुत important question है ठीक है copy करें चलते हैं next question तरफ हम लो now बच्चो MCQs पर आते हैं question में 17, 18 and 19 ठीक है तो इसको मजाग तो मत समझना अच्छे practice करना हो जाएगा clear ठीक है now देखो हमको क्या करना है याँ पर question देखो हो रहा option दे रहे हैं अब A, B, C and A, P if you remember अगर A, B, C अगर A, P में है तो किसी को याग तो 2B equals to A minus C चलो मैं सिखा तूँ क्या common difference सेम रहेगा पता है सको ये वहाँ गया तो 2B equals to इसको महाँ पेज़ो दिया आजाएगा A plus C तो 2B equals to A plus C ठीक है आप है अब पर relation देखो जड़ा दियां से देखना बच्चो R2 देखो R2 4 plus 2 कितना होगा है 6 जो कि 3 का double 5 plus 3 कितना होगा है 8 जो कि 4 का double है यहाँ APR ला काम लग जाएगा तो जड़ा देखो जड़ा जड़ा है आप है देखना बच्चो multiplying देखो मैं करना हूँ है multiply and divide by 2 X plus 2 X plus 3 X plus 2A ठीक है बच्चो X plus 3 X plus 4 और X plus 2B X plus 4 X plus 5 and X plus 2C ठीक है अब इस 2 को मैं R2 से multiply करना हूँ ठीक है तो क्या होता है ये half तो बहार रहेगा X plus 2 X plus 3 और X plus 2A 2X plus 6 2X plus 8 2X plus 4B done जहां तक कोड़ आउट नहीं है easy question को tough question नहीं है एपा घर प्रेक्टिस करोगे तुम्हें अराम से आजाएगा done now X plus 3 minus इंदो एट रो 2X हो जाएगा अभी कितना है बस ये 2X plus 6 है 2X plus 6 है minus कर रहा हूँ है R1 plus R3 करो एट प्रो 2X plus 6 पूरा गया हो या तो कितना है बच्चों यहाँ पर 0 उप्राली चीद लिख दें थे हम लो X plus 3 X plus 2 है ठीक है तो ये कितना रहा है मुझे यहाँ पर 0 ये भी जड़ा देखो 0 मिला इसको जड़ा देखना इस वाले को 2X plus 4B minus 2X और plus 2A plus 2C ठीक है तो अदिने इक पर है 2X से 2X गया और क्या है 4B minus 2A minus 2C क्या मैं 2 common निकाल लूँ तो क्या हैगा 2B minus A minus C कोई दिक्कत नहीं आप है तो मैंने 2 common निकाला और 2B minus A minus C और ये X plus 4 X plus 5 X plus 2C ठीक है बाइ 1 जड़ा देखो 2B किसके बरावर है A plus C के बरावर बाइ 1 2B किसके बरावर है A plus C तो A plus C minus A और minus C से cancel out हो जाएगा ठीक है यहाँ पर तो मुझे मिलेगा 0, 0 ये भी 2, 2, 0 जा देखों मैं दिखाता हूँ 2 बचा इसकी जगे आया A plus C minus A minus C ये और ये गया ये गया तो और क्या बचा 0 बचा 0 मंडलाब है निटिंग? 0 X plus 4 X plus 5 और X plus 2C तो बच्चों ये पूरी रोग वो अटाके में क्या लिख दूँ यहाँ पर? 0 लिख सकता हूँ और पूरी रोग अगर 0 हो गई तो मुझे determined क्या मिलेगा? 0 0 की property आदे है पूरी रोग ये column 0 हो जाएंगे तो मुझे क्या मिलेगा answer? 0 So, यह answer is first option Clear है? चलते हैं So, बच्चों, question 17 पर आते है Question 17 की demand क्या है हमसे? If X, Y, Z हा non-zero real number Non-zero मलब जो 0 नहीं हो सकते है बागे कोई भी दुनिया का कोई भी number हो सकता है Then, the inverse of the matrix आपका चार options है बुक में देख रहे हैं आप लोग तो इसका inverse कैसा दिखेगा? Now, देखो बच्चों Inverse कैसा दिखेगा? तो ओ CBC बात मुझे inverse निकालना पड़ेगा We need to find A inverse So, you know the formula Adjoint of A So, let's find out Determinant of A X लिखा मैंने यह हुआ तो क्या है? Y, Z Minus 0 बागी बच्चे दोनों क्या आ रहे है? 0 तो फाल तो दिमाग लगाना ही नहीं अपने अठीक तो X, Y, Z तो आपका Determinant कितना है बच्चों? X, Y, Z Yeah? Now, मुझे निकालना है Go Factor ठीक है? हाँ पर Co Factor Adjunct लाना है तो मुझे Co Factor निकालना पड़ेगा अच्छे से So, C11 अच्छा, C11 कितना हैगा? Y, Z C12 कितना हैगा? With a negative sign यह और यह छोड़ तो 0, 0, 0 आ रहा है C13 कितना हैगा? 1 और 3 0 और 0 Clear? C21 2, 1 2 और 1 चोड़ा तो मुझे Y, Z मिला बच्छो क्या मिला? Y, Z With a negative sign चलो 2 और 1 आगे हैं मैं पास C22 C22 2 और 2 0, 0 ठीक है बच्छो? Now C23 2 and 3 यह 0, यह भी 0 Clear? 2 और 1 नहीं बच्छो देखो यहां पर को 2 और 1 0 यहां कि मुझे क्या मिलेगा? 0 मिलेगा यह यहां पर यह और यह बच्छा X, Z बच्छा क्या बच्छा? X और Z C31 3 and 1 0, 0 C32 और यह था positive था ना? इसके positive बच्छा 3 3, 2 3 and 2 0, 0 C33 3 and 3 से मुझे XY मिला Clear? तो मुझे मेरे core factors मिल चुके हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं आओ किसी को भी Easy question है वह यहां डरो मत 9 Adjoint के लिए आपको क्या करना होगा? इसका Transpose करना पड़ेगा जो की आ रहा है बच्छो YZ 0, 0, 0 XZ 0, 0, 0 X Y Clear? यह मेरा आ गया Adjoint Now सब कुछ आ चुका है A inverse equals to 1 upon determinant of an adjoint of A 1 upon XYZ मुझे YZ मिला 0, 0, 0 यह इन तीनों से मिला होगा इस पूरी रो से पूरी रो से पूरी रो से पूरी रो से तो यहां से तो 0 ही आना है यहां देखों जब इसके नीचे गया है बच्छो तो 1 upon X बचा अरे YZ, YZ खतम हो गए है तो X बचना अपन X यह 0, 0 यहां 0 X उ Z कर गए भई ऐसे हो रहा ना XZ upon XYZ यह यह कर दा तो मुझे क्या मिलना बच्छो 1 upon Y यहां पर 0, 0, 1 upon Z और ध्यान से देखेंगे अगर आप्शिन्स मिला हैं हम दो तो X की पावर माइनस 1 0, 0 0 Y की पावर माइनस 1 0 0, 0 Z की पावर माइनस 1 So this is your A option क्लियर है यहां पर easy question था चलते हैं last question ज़रफ हम लोग now much more last question of this chapter question number 19 के बात करते हैं और बहुत बहुत ही अच्छा question है बात करी जाए तो बहुत अच्छे deep concept है एक बहुत अच्छा deep concept है अलाइकि वो concept खुद easy है बट आपको खुद को याद नहीं रहता कि वो concept क्या है sign की range क्या होती है ठीक है जिसके 11 ती concept यह रहा है उसके बहुत easy हो जाएगा question मागा यह रहा sign 0 से 2 pi ठीक है मैं हलका से कुछ clear कर देता हूँ यहाँ पर sign ग्राफ होकर एक सीची को याद है चलो बात में बताता है अब भी तो नहीं यह राज रहें देता है फिरो लोग बात बताएंगे आपको last में चलो इसका भी क्या determined का दे रखा है कि जो आ रहा है range वो कहां से कातक आएगा तो देखो पर देटा में निकाले हम लोग क्या आएगा 1 लिया 1 माइनस माइनस प्लस sign square theta माइनस sign theta बच्चो क्या आया यह हो रही है गया तो माइनस का sign theta माइनस प्लस sign theta यह तो हो गया 0 प्लस 1 माइनस माइनस प्लस sign square theta बच्चो यह हो गया plus 1 clear कोई दिक्कत नहीं है आपर ना मुझे इदो 0 हो गया हटाओ last में कि इनना बनाओ plus sign square theta plus 1 तो finally मुझे मिला 2 plus 2 sign square theta then यहां तब को डाउट नहीं किसी को भी तो मुझे मिला determinant यह है यह ना आई यह बच्चे ना देखो अब एक चीज़ समझना अच्छे से मैं बहुत important चीज़ सीखा रहा हूं को मैं यह बहुत काम की है जो बच्चे आयटी प्रेशन कर रहे हैं और वो लोग वीडियो देख रहे हैं तो उनको पता होगा पर जिनको जो बच्चे भूल चुके हैं प्रीज देखें साइं ठीटा का ग्राफ होता है ऐसे ठीक है कितना यहां गया उतना ही बिछे जाएगा यू ओल लोग दो मैंग्जिम वैली ओफ साइं इस माइनस वन प्लस वन हैं दा मिनिमम वैली ओफ साइं इस माइनस वन क्लियर को डाउट नहीं है यहां सियरो सीटी पед फटब है नौ मुझे यहां पर दिया अपर यह इस प्रिंज लानी है अब ध्यास देखना यह इतना इजी नहीं है जो बच्चे कंसेप भूल चुके हैं उनके लिए इतना इजी नहीं है ठीक है खतम वरती है, two pipe है, तो मुझे यहाँ पर दिया फी इसने खीटा क्या दिया हुआ है, zero से लेके two pipe तक given है, clear यहाँ पर, now देखो, zero से two pipe तक का मुझे इसने फंडा दिया हुआ है, now see, मुझे दिरे दिरे इसकी range लानी है, अब ध्यांस देखना, यही इतना easy नहीं है, जो बच्चे concept भूल चुके हैं, उनके लिए इतना easy नहीं है, now, as you know, अब zero से two pipe तक का पूरा cover कर रहा है, उपर top पे one, नीचे bottom से, minus one, देखो, यह क्यों important है, अगर question बोलता, zero से, कहीं बोलता, बीच में कहीं बोलता है, यह बोलता, zero से लेकर 90 तक, तो zero से 90 तक जा रही है, value zero से one, तो sine theta होता, zero से one, पर यहां पे बोला है, sine zero से लेकर two pipe, तो मैंला maximum value जा रही है one, minimum value जा रही है, minus one, बात समझ बोलता है, कि three pipe by two, तो भी minus one से one ही होता, अभी इसे पूरा upper bottom, पूरा cover कर दिया, तो zero से लेकर, one तक जा रही है, cover कर रहा है, clear है यहां पे, चले हैंगे, question for example, बोलता, देवो सीखो, question exam बतलता है कैसे हैं, question बोलता, theta आ रहा है, zero से pi, तो यह लिए range आती नहीं, minimum चल रही, zero, maximum चल रही है one, तो range होती, zero से लेकर, one, पर इसने बोला, two pi, maximum one, minimum, minus one, तो sign theta की जो value है, वो चल रही है, minus one से one, ना धीरे धीरे, मैं यह चीज उगाऊँगा, यहां पे, ना देखो, यहां जीए sign square, तो squaring करता हूँ, both side, और concept समझना, यह concept से inequality के है, तो science पर हो जाएगा, यह हो जाएगा one, अब कई बच्चों के मन में ख्याल आ रहाँगा, कि यहां पे सर्वन कर दो, बढ़ मैं यहां one नहीं करूँगा, क्या करूँगा मैं, zero, क्योंकि you all know, G1 में जैसे for example, x square भी हुआँ, तो x square हमेशा zero से बढ़ा होगा, यह कभी भी negative नहीं हो सकता है, ठीक है है आपर, यह हमेशा zero के बराबर, यह zero से बढ़ा, because you all know, अगर मैं x की value negative डालता हूँ, तो negative का square गया हो जाएगा, positive, तो zero से बढ़ा मतलब, value क्या है तो हमारी positive, तो sin square भी हमेशा क्या होगा, zero से बढ़ा, ठीक है है आपर, तो squaring करने भी मुझे यहां के डाला पढ़ाएगा, zero, done, नाव बच्चों, मुझे यहां पर चीए, two, तो multiply by two, तो zero उन्टर टू, zero, two sin square theta, यहां या, two, नाव देखों, अब मुझे यह चीए उन्गई यहां पर, create हो गई यहां पर, अब मुझे चीए, two, तो मैं लिखता हूँ, heading, two, both, side, two add यहां पर भी होगा, two add यहां भी होगा, और two add यहां भी होगा, zero plus two, two, two plus two sin square theta, और यह two plus two, four, तो यह कौन है मेरा बच्चों, determinant है, determinant of a, जो की lie कर रहा है बच्चों, कहां से कहां तक, two से लेके four तक, कौन सा option मैंच कर रहा है, option four, clear हुआ, मैं बापत बता देता हूँ आपको, यह आपको, zero से two pi हुआ तो, maximum value one, minimum value minus one, ठीक है है आपके, extra सिखात हूँ मैं आपको, for example, theta मुझे बोलता, zero से लेके pi, तो sin theta होता, कहां थे, minimum zero, maximum one, अगर ही pi, क्योंकि graph जा रहा है, यहां से लेके, यहां तक ही, पर two pi बोला है तो, minimum minus one, maximum one, तो, minus one से one चला गया, squaring करा, फिर देन ये concept की, square हमेशा, किसी भी चीज़ का square, हमेशा zero से तो बड़ा ही होगा, और zero के equal लगी, ठीक है, तो zero से equal बड़ा, zero seven, फिर वोई, मैंने पूरा determined, create करा, तो multiply by two करा, फिर adding two करा, determined आया, तो range आई, two से लेके four, सो I think guys, पूरा जप्टर अच्छे से, clear हो चुका है, practice करें, two point four, four point two के, बहुत अच्छे से practice करें, कि उनमें से question आना, compulsory है, system of equation, hundred percent, sure, board में आएगा, make sure, calculation, अच्छे से करें, clear हैं आपे, now हम लोग, वीडियो बनाएंगे, next chapter के लिए, so ये chapter अच्छे से clear करें, I hope so, आपको भी वीडियो पसंद आए होगा, so like करें, share करें, subscribe करें, thank you,